अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। आगे क्या होने वाला है वेब सीरीज़ में, आज का जो एपिसोड है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसके पीछे कारण है कि हमारे देश का जो भविष्य है वो अब किस दिशा में जाने वाला है, इसको लेकर के बहुत सारे दर्शकों की उत्सुकता है। और अभी 2024 का जो लोकसभा चुनाव हुआ है और विपक्ष को जो 232 सीटें लोकसभा में मिल के आ गईं कि उसको लग रहा है कि अब वो संसार का चक्रवर्ती सम्राट बन जाएगा। विपक्ष के जो सपने हैं, जो विपक्ष ने अब सपने देख लिए हैं, जिसमें राहुल गांधी से लेकर के ममता बनर्जी हों या फिर अखिलेश यादव हों या फिर अन्य विपक्ष के छोटे बड़े नेता जो भी हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि अब 2029 में उनका ही नंबर है या फिर वो 2024 में जो ये चुनी गई सरकार है एनडीए की, इसको गिरा करके वो अपनी सरकार बना लेंगे। और वैसे इसके लिए प्रयास भी आरंभ हो गए हैं, विदेश यात्राएं बहुत धूमधाम से हो रही हैं। लेकिन जिस बड़ी सफलता का वो सपना देख रहे हैं उसको लेकर के देश के सबसे वरिष्ठ ज्योतिषाचार्य और एक प्रकार से उनको ज्योतिष मनीषी कहा जाए तो ये कम ही होगा उनके लिए, तो ज्योतिष मनीषी श्री काशीनाथ नारायण पंडित ने अब एक ऐसी भविष्यवाणी कर दी है जो कि विपक्ष के लिए एक बड़ी चुनौती सिद्ध हो सकती है। राहुल गांधी और उनकी माताजी सोनिया गांधी के प्रधानमंत्री बनने का जो सपना है उसको लेकर के अभी ज्योतिषी गणना की है और इसमें उन्होंने ये बताने का प्रयास किया है कि क्या राहुल गांधी के जीवन में प्रधानमंत्री बनने का जो अवसर है वो क्या कभी आएगा। तो इसी पर श्री काशीनाथ नारायण पंडित ने एक बहुत महत्वपूर्ण भविष्यवाणी की है और आ, उनकी भविष्यवाणी हम इस एपिसोड के आ, बिल्कुल बाद में लगाते हैं, क्योंकि उनकी भाषा कई बार वो बुज़ुर्ग हैं तो उनकी भाषा समझने में कुछ दर्शकों को समस्या होती है। इस कारणवश उन्होंने जो अपनी भविष्यवाणी में कहा है हम आपको उन्हीं के शब्दों में आपको सुना देते हैं कि वो क्या कह रहे हैं कि क्या राहुल गांधी या उनकी माताजी सोनिया गांधी प्रधानमंत्री बन पाएंगी या नहीं। इसी पर है आज का हमारा ये विशेष एपिसोड। तो अपनी भविष्यवाणी का प्रारंभ श्री काशीनाथ नारायण पंडित जी ऐसे करते हैं कि मैं काशीनाथ नारायण पंडित आपके समक्ष एक राष्ट्रीय महत्व की और दुनिया में जो चर्चा चल रही है ऐसे प्रश्नों का उत्तर यहाँ पर देने आया हूँ। लोगों ने भी हमसे पूछा है कि सोनिया गांधी और राहुल गांधी क्या दिल्ली में प्रधानमंत्री बन पाएंगे। तो इसका ज्योतिष के सिद्धांत पर जो हमने विवेचन किया है उसको हम यहाँ पर आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं। और वो ये भी कहते हैं कि हम यहाँ पर किसी भी पक्ष की या किसी भी पार्टी विशेष के रुझान की बात नहीं कर रहे हैं, हम ज्योतिष सिद्धांत के अनुसार ही उनकी कुंडली की जो विश्लेषण हमने किया है वो हम आपके सामने रख रहे हैं। तो राहुल गांधी के प्रधानमंत्री ना बन पाने के पीछे का जो ज्योतिषी कारण वो बता रहे हैं वो ये है कि राहुल गांधी की कुंडली में दशम भाव जो है उसके सामने राहु के आने से वह जीवन में नेता तो बन गए हैं और उन्होंने यानी काशीनाथ नारायण पंडित ने भी ये पहले ही, बहुत पहले ही उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने ये कह दिया था कि कभी भी इस देश की प्रधानमंत्री जो है कोई विदेशी महिला कभी नहीं बनेगी। और इसी के साथ वो ये भी कहते हैं कि राहु के कारण राहुल गांधी नेता तो बन गए हैं, लेकिन जो उन्होंने भविष्यवाणी की है उसके अनुसार वो कभी भी प्रधानमंत्री नहीं बन पाएंगे। इसी के साथ वो ये भी कहते हैं कि सोनिया गांधी भी कभी प्रधानमंत्री भारत की नहीं बन सकती हैं। उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने ये भविष्यवाणी की थी कि कांग्रेस का स्तर दिन ब दिन गिरता चला जाएगा और आज की जो स्थिति है उसको देख करके उनकी वो भविष्यवाणी भी सत्य हो गई है। कांग्रेस अब एक महाशक्ति नहीं बल्कि बहुत ही निचले स्तर पर आ पहुंची है। आगे वो अपनी भविष्यवाणी में कहते हैं कि राहुल गांधी इस देश के अंदर या सोनिया गांधी जो हैं वो कभी भी इस देश के पंत प्रधान यानी प्रधानमंत्री नहीं बन सकते, क्योंकि उनकी कुंडली में है जो लिखा है वो है कि राहुल की जो भाग्य का मालिक जो है वो शनि है, वो नीच का है और वह कर्म का भी एक तरह से कारक है और राजयोग कारक जो सूर्य है और वो मंगल से विपरीत हो गया है, इसलिए भी उनका जो दिल्ली का प्रधानमंत्री बनने का सपना वो देख रहे हैं वो कभी सिद्ध होने वाला नहीं है। इसी तरह से सोनिया गांधी की कुंडली में भाग्य का जो मालिक शुक्र है वह शत्रु राशि में पड़ा हुआ है और सूर्य केतु के साथ ग्रहण योग होने के कारण उनको भी कभी भी कोई मुख्य पद जो है वो भारत का नहीं मिल सकता। और ये सारी बातें वो ज्योतिष सिद्धांत के आधार पर कर रहे हैं। आगे वो कहते हैं कि इस सिद्धांत के अनुसार हम आपको बता रहे हैं कि इनके दिन प्रतिदिन जो स्थितियां हैं इस पार्टी की और राहुल गांधी और सोनिया गांधी की, वो दिन प्रतिदिन और भी बिगड़ने वाली है। और यहाँ पर ये स्थिति जो बिगड़ने के पीछे जो कारण है वो ये है कि जो भाग्य भाव का जो स्वामी शनि है वो उसमें बंधन योग दिख रहा है। तो राहुल गांधी को आने वाले समय में आर्थिक प्रकार से भी एक समस्या आएगी, कोर्ट कचहरी का सामना उनको करना पड़ेगा और जैसे जैसे 2024 के आगे का समय आएगा तो उनके जीवन में बंधन योग यानी जेल योग भी दिखाई दे रहा है। तो ऐसा जो योग है वो जब उनके सामने आकर खड़ा होगा तो उनके जीवन का सबसे बुरा दौर जो है वो आरंभ होने वाला है। और जहाँ तक सोनिया गांधी के विषय में श्री काशीनाथ नारायण पंडित जी का कहना है कि उन्होंने जो ये सपना देखा है कि उनका जो बेटा है, जो पुत्र है, जो युवराज है उनका, उनके परिवार का, उसको वो दिल्ली के सिंहासन पर देखेंगी, तो माता जी की ये जो भावना है वो कभी भी सफल होने वाली नहीं है, क्योंकि सोनिया गांधी के का जो कुंडली है उसके पंचम स्थान में ग्रहण योग बना है और यही पुत्र का कारक है और गुरु जो है वो शत्रु राशि तुला में पड़ा हुआ है, इसलिए भी उनका पुत्र कभी भी दिल्ली की गद्दी पर नहीं बैठ सकता। और ये बात जो है उन्होंने ज्योतिष के सिद्धांत के आधार पर कही है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि वो किसी राजनीतिक दल के विरोध में या पक्ष में है, बल्कि वो जो ज्योतिष के अनुसार वो जो देख रहे हैं उसको लेकर के उन्होंने ये बात कही है। और आगे काशीनाथ नारायण पंडित जी का ये भी कहना है कि आने वाले समय में राहुल गांधी और ये गांधी परिवार को कोई बड़ी चोट भी लग सकती है और कोई उनके साथ दुर्घटना भी हो सकती है और शत्रु के साथ संघर्ष ये भी जो है आने वाले समय में होगा और ये तीन वर्ष के अंदर ये सारी परिस्थितियां आपको देखने को मिलेंगी। और जो अभी सोनिया गांधी का जो स्वास्थ्य है वो भी अगले दो साल में बहुत ख़राब होने वाला है और उसके पीछे कारण क्या है ये वो नहीं बता रहे हैं, लेकिन उनका ये कहना है कि सोनिया गांधी का जो शासन, जो स्वास्थ्य है वो ख़राब होने वाला है। और जो सोनिया गांधी के जो ग्रहों की स्थिति है, अगर वो ये सोच रही हैं कि जनता का झुकाव आने वाले समय में उनकी तरफ बढ़ेगा तो ऐसा नहीं है और इसके पीछे कारण है चंद्रमा। तो चंद्रमा भी जो है सोनिया गांधी के अशुभ स्थान में पड़ा है, इसलिए वो भी जो है प्रजा को कभी भी इस बात के लिए प्रेरणा नहीं देगा कि वो सोनिया गांधी को प्रधानमंत्री पद के लिए चुने और जनता आने वाले समय में उनको वोट भी देने वाली नहीं है। तो यही कहना है श्री काशीनाथ नारायण पंडित जी का कि कांग्रेस का दिन पर दिन खंडित हो जाना ये उनको दिखाई दे रहा है और ऐसी ही भविष्यवाणी उन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में ही कर दी थी कि कांग्रेस का जो आने वाला समय है वो जो है धीरे-धीरे खराब होता जाएगा। आपको बता दें कि जो श्री काशीनाथ नारायण पंडित जी हैं ये देश के सबसे वरिष्ठ ज्योतिषाचार्य हैं और इनकी आयु जो है वो सौ वर्ष से भी ऊपर है और हमें नहीं लगता है कि अब इस देश में कोई सौ वर्ष से ऊपर का कोई ऐसा ज्योतिषाचार्य है अभी जो कि पूरी तरह से जो ज्योतिष की जो एक तरह से जो क्षेत्र है उसमें पूरी तरह से सक्रिय है। लेकिन पंडित श्री काशीनाथ नारायण पंडित जी का जो स्वास्थ्य है वो सौ वर्ष के अनुपात में देखा जाए तो वो काफ़ी अच्छा है और आज भी वो कुंडली का विवेचन कर रहे हैं। और अपनी आयु के अनुपात में देखा जाए तो वो अभी भी उनके अंदर अपने कार्य को लेकर के बहुत जोश है और आज भी उनकी वाणी में वही ओज, वही जो है एक तरह से चमक दिखाई देती है जो कि कभी एक युवा अवस्था में होती है। तो ये था श्री काशीनाथ नारायण पंडित जी का विश्लेषण और अब हम आपको उनके शब्दों में क्या उन्होंने कहा है ये हम आपको सुनवा देते हैं। तो पहले सुनिए उनकी ये भविष्यवाणी।
मैं काशीनाथ नारायण पंडित हाँ, आपके सामने एक रा, राष्ट्रीय महत्व की और उसमें दुनिया में जो चर्चा चल रही है ऐसे प्रश्नों का यहाँ पर उल्लेख कर रहा हूँ। लोगों ने हमसे भी पूछा कि सोनिया, माननीय सोनिया गांधी, माननीय राहुल, ये क्या दिल्ली में अब पंतप्रधान बन सकते या नहीं बन सकते, इसका हम ज्योतिष के सिद्धांत पर विवेचन देते हैं। हम तटस्थ हैं, किसी पक्ष के यहाँ पर हम अपेक्षा नहीं रखते। हमारे ज्योतिष के सिद्धांत के साथ में हम उनकी कुंडली की चर्चा आपके सामने रख रहे हैं। राहुल गांधी की कुंडली में दशम स्थान में मित्र राशि का राहु आने से वो अपने जीवन में नेता बनने का योग है, वो नेता बन गए और पदवी भी मिल गई। और हमने भूतकाल में देखा था कि कोई महिला यहाँ पर विदेशी महिला पंतप्रधान नहीं बनेगी, तो प्रयास किया था सोनिया गांधी ने, वो बन नहीं सके। वो भी हमारी भविष्यवाणी सच हो गई। उन्नीस सौ सत्तावन में हमने देखा कि कांग्रेस गिरती जाएगी, गिरती जाएगी, वो गिरने लग जाएगी और गिर गई है। आज उसकी स्थिति देखते हो, वो अकेले एक महाशक्ति नहीं है कांग्रेस की। अब यहाँ पर ये प्रश्न आता है कि यहाँ राहुल गांधी इस देश के अंदर या सोनिया गांधी जो हैं वो कभी भी इस देश के पंतप्रधान नहीं बन सकते, क्योंकि इसमें लिखा है कि राहुल गांधी की भाग्य का मालिक शनि नीच का है और वो कर्मस्थान का भी नीच का बना हुआ है। और राजयोग का जो कारक सूर्य है वो मंगल से विपरीत बन गया है, इसीलिए भी उनको दिल्ली का जो सपना है देख रहे वो कभी सिद्ध होने वाला नहीं है। इसी तरह से सोनिया गांधी की कुंडली में भाग्य का मालिक शुक्र जो है वो शत्रु राशि में पड़ा हुआ है और राज्यों का कारक जो सूर्य केतु के साथ होने से, ग्रहण होने से, ये ग्रहण योग कभी भी किसी को मुख्य पद प्रदान नहीं बना सकता। ये ज्योतिष का महान सिद्धांत है। ये सिद्धांत के अनुसार हम बता रहे हैं कि इनकी दिन प्रतिदिन और भी परिस्थिति बिगड़ने वाली है और यहाँ पर ऐसी बिगड़ेगी क्योंकि भाग्य स्थान में जब भाग्य का स्वामी शनि द्वादश में बंधन योग में है तो राहुल गांधी को आर्थिक से और अन्य प्रकार से कोर्ट कचहरी करना, बंधन होना और आर्थिक प्रश्न का कोई उल्लेख करना, ऐसे भी समस्या आने वाली है। और बंधन का योग बनने का योग भी बढ़ता है, ऐसे भी संजोग उनके सामने आके खड़े हो जाएंगे। और दूसरी बात यह है कि अभी सोनिया गांधी के मन में भावना है कि मैं जब मेरे आंखों से मेरे पुत्र को दिल्ली के सिंहासन पर देख के देखूं, ये माता की जो भावना है वो सफल होने वाली नहीं है, क्योंकि उनका पंचम स्थान संतान स्थान का अंदर ग्रहण योग बना है और पुत्र का कारक जो है गुरु, वो शत्रु राशि में तुला में पड़ा हुआ है, इसलिए उनका पुत्र भी कभी दिल्ली के गादी पर नहीं आ सकता। ये ज्योतिष के सिद्धांत पर हम बात करते हैं, किसी पक्ष के द्वारा नहीं। हमारे ज्योतिष के अटल सिद्धांत ऋषि ने बताया, उसे मैं बता रहा हूँ। और आगे चलकर भी इनको गिरना पड़ना, चोट लगना, शस्त्र क्रिया होना, ऐसे भी बातें ये तीन वर्ष के अंदर आ सकती है। अभी पच्चीस तक सोनिया गांधी का भी आरोग्य जो है वो ठीक रहने वाला नहीं है। कौन सा रोग है इसका उल्लेख हम जाहिर में नहीं कर रहे हैं, मगर ये भी बात है कि यहाँ पर प्रजा उनके तरफ झुकेगी नहीं और प्रजा का कारण जो चंद्र है सोनिया गांधी का वे में पड़ा है, तो इसलिए वो भी प्रजा उसको कभी भी पंतप्रधान बनाने के लिए अपेक्षा नहीं रखेगी और वोट नहीं उनको मिलेगा। तो हमारे यही कहना है कि यहाँ पर कांग्रेस का दिन पर दिन खंडित होने का भविष्यवाणी, विदेशी नारी पंतप्रधान नहीं, ये भी हमारी वाणी, और दिन प्रतिदिन इनके जीवन के अंदर संकट बढ़ते जाएंगे। ये हमारा निवेदन भूतकाल का भी है, वर्तमान काल का भी है। आने वाले दिन है वो बंधन या कोर्ट कचहरी के संजोग आने का भी बहुत बड़ा संभव बन के रहा है। तो इस तरह से अब उनका दोनों का जो जीवन है, दिल्ली में कभी बैठ नहीं सकते, तो ग्रह उनको बिठाएंगे नहीं, मोदी के साथ टक्कर नहीं दे सकेंगे, उनके उनको हराने के लिए इनमें कोई ताकत नहीं है। दूसरा कोई आ सकता है मगर दो कभी आएंगे नहीं, ये हमारी भविष्यवाणी है।
तो दर्शकों, ये थे श्री काशीनाथ नारायण पंडित जी, जिन्होंने आज इस बात का विश्लेषण किया है कि जो विपक्ष ने सपना देखा है प्रधानमंत्री बनने का और विशेष रूप से राहुल गांधी के प्रधानमंत्री बनने का, तो ये सपना कभी भी पूरा होने वाला नहीं है और ना ही सोनिया गांधी के भाग्य में इस देश का सर्वोच्च पद प्राप्त करने का कोई भी योग दिखाई दे रहा है। और जैसा कि श्री काशीनाथ नारायण पंडित उन्नीस सौ सत्तावन में ही ये भविष्यवाणी कर चुके हैं कि कांग्रेस का जो आने वाला समय है वो दिन प्रतिदिन खराब ही होने वाला है। और ये जो भविष्यवाणी है ये इसलिए की गई है क्योंकि जब से विपक्ष को दो सौ बत्तीस सीटें मिली हैं तब से उसका जो उत्साह है वो इतने चरम पर पहुंच गया है कि अब ये पार्टी जो है विदेश की शक्तियों के साथ मिलकर के देश में ही कोई षड्यंत्र रचना चाह रही है और इस कारण से भी ये भविष्यवाणी करना एक प्रकार से बनता हुआ दिखाई दे रहा था, क्योंकि ऐसा लगने लग गया था कि हो सकता है कि कहीं राहुल गांधी इतने उत्साह में ना आ जाएं कि सौ सीटें ही लेकर के वो प्रधानमंत्री बनने का दावा ठोक दें। हो सकता है कि वो ऐसा कोई षड्यंत्र रच भी रहे हों और हो सकता है कि अगर उनकी सरकार आए तो वो जो दो तिहाई जो बहुमत है उसको घटा करके वो नब्बे सीटों का कर सकते हैं। ऐसी बहुत सारी संभावना दिखती है क्योंकि वो ऐसी बहुत सारी घोषणाएं करते भी हैं और उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें भी कही हैं, तो कुछ भी हो सकता है उनके अनुसार। लेकिन आज की ये जो ज्योतिष गणना है ये उस प्रश्न का उत्तर है जिसमें बहुत सारे लोगों को ऐसा लगने लग गया था कि दो हज़ार उनतीस में हो सकता है कि जो विपक्ष है वो प्रधानमंत्री पद प्राप्त कर ले। तो आगे क्या होने वाला है कि आज के एपिसोड में बस इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारा ये कार्यक्रम देखा। आने वाले समय में आपको हम बहुत सारी जानकारियाँ देना आरंभ करने वाले हैं और बहुत शीघ्र आप अखंड मंथन के नए रंग रूप को देख पाएंगे। धन्यवाद, नमस्कार।